हेलो वर्गोज, वालकम टु गुरू माहिंदी चारो और ये रीडिंग है 6th of October से लेके 12th of October तक की तो चलिए देखते हैं आपके लिए क्या मैस्टेस है इस वीक में और अब क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं लाव में तो चलिए स्टार्ट करते हैं मस्च्स्थ for Virgos लेकल आई कर्लाव इंचैंटर स्वील एंड नाइन अफ बोन्स ओके तो हमारे पास है दा वाइट हर्ट दा वाइट हर्ट के साथ लगता है जैसे कि ये परसन आपको देखके थोड़ सा सर्प्राइस है इस परसन को ये उमीद नहीं थी कि ये रिलेशंशिप कभी रियालिटी में मैनिफेस्ट भी हो सकता है इस परसन को सिर्फ आपके और उनके बीची बादहाई और डिफरेंसेज नज़र आ रही थी उन्हें नहीं बज़ा था कि चीजें इत्ती भी बदल सकती है ओके ये एक ऐसा परसन हो सकता है जिसका आप पर बहुत लबे सबसे क्रश था अब अगर आप रिलेशंशिप में है फिर भी इस परसन के रिए ये बिलीफ कर पाना बहुत मुश्किल हो रहा है कि वाकई में ये रिलेशंशिप वर्क करेगा इस परसन को ऐसा फील हो रहा है जैसे वो किसी ना किसी डिपार्टमेंट में या किसी ना किसी तरीके से आप से कम है ये परसन खुद को आप से कंपेर करता है और लगता है जैसे कि ये परसन आपको हर तरीके से परफेक्ट पाता है अपने लिए और फिर ये सोचने लगता है कि क्या आप भी उनके लिए ऐसा ही सूचते है विकेज उन्हें लगता है कि शायद वो आपके लिए परफेक्ट नहीं है ओके दे वाइट हार्ट के साथ इस परसन को नजल आ रही है आपकी ब्यूटी आपका ब्याजिक and most importantly इस परसन को लगता है कि आप उन्हें उनकी मंजल तक पहुचा सकते है ओके दे वाइट हार्ट हमारे spiritual guidance को शो करता है तो इस परसन को लगता है कि एक तरीके से आप उनके लाइफ में बहुत कुछ बदलाव लेके आ रहे हैं क्योंकि अगलाई कार्ड़ा Enchanter's Wheel का है इसका मतलब है कि आपके आने के बाद इस परसन के लाइफ में बहुत कुछ बदला है इस परसन को पहले से कही ज़दा लखी महसूस होता है उन्हें लगता है कि वो definitely एक सही परसन के साथ है तब ही सारी चीज़े favor में वर्क कर रही है इस परसन को लगता है कि आपके आने के बाद जैसे उनकी किस्मत बदल गई और हर चीज पॉजितिव तरीके से वर्क कर रही है तो यहाँ पे जो भी हो रहा है वो बहुत ही surprising है child of visions के साथ इस परसन को आपका playfulness भी बहुत पसंद है आपका यह बचपना आपकी immaturity इस परसन को पसंद है उन्हें लगता है कि जो भी हो रहा है वो वो शाद इसलिए हो रहा है कि वो अपने वो moments जी पाए जो वो जी नहीं पाए अपने life में लाइक का शाद यह परसन अपने past में बहुत जादा struggle कर रहा था या अपने life को पूरी तरह से enjoy नहीं कर पाया जब यह आपको देखते है कि किस तरीके से आपने अपनी life को जीना सीखा है आप जो चाहते है वो खरते है जो चीज आपको खुशिया देती है आप उसके लिए समय निकाल ही लेते हैं आपके लिए life एक burden नहीं है एक तरीके से आपने हर चीज को handle करना और excited रहना सीख लिया है life के बारे में इस person को कभी इस तरीके से कुछ experience नहीं हुआ औके and आपके close आना इस person के लिए अपने आप में एक बहुत surprising चीज है इस person को लगा नहीं था कि आपके जैसे person उन्हें भी पसंद कर सकता है ब्लाक शक के साथ इस person को लग रहा है जैसे कि आपने उन्हें कोई approval दे दिया हो finally उन्हें कोई जंग जीत ली हो या फिर कोई obstacle रिमूफ कर दिया हो इस relationship में जो बहुत लंबे समय से बना हुआ था and जिसका जाना उन्हें impossible लग रहा था इस obstacle का हटना उन्हें impossible लग रहा था मगर अब इस person को यह लगता है कि आप दोनों के बीच बात आगे बढ़ सकती है तो यह person अब सोच रहा है nine of booms के बारे में एक family के बारे में एक commitment के बारे में एक ऐसा dream, jokie यह नहीं आपने जानते बट यह person देख रहा है यह person manifest कर रहा है इन चीजों को और चाहता है कि आप दोरों और close आए तो यह week भी आपके लिए काफी interesting होगा क्योंकि आप देखेंगे कि यह person कितना ज्यादा attracted है आप से और किस तरीके से आपको देखता है क्या image है आपके उनकी नजरों में यह person आपको बहुत कुछ बताएगा इस week में हाला कि यह एक journal reading है तो यह सबसे resonate नहीं होगी energy reverse हो सकती है अगर आप cross watcher है इसके अलावा अगर आप पिछले week की reading या early reading देखना चाहें 23 के 1st quarter, 2nd quarter और 4th quarter की तो उसका link आपको description box में मिल जाएगा मेशा की तरह चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और क्या messages है आपके लिए 2 of challenges 7 of booms 9 of challenges 9 of challenges and the lovers okay तो हमाँ पास है the lovers का card सपने देख रहे हैं ये obviously आप देखी सकते हैं कि ये person आपके कितना close आना चाहता है आपकी बाते सुनना चाहता है आपसे बाते करना चाहता है आपको अपनी feelings बताना चाहता है तो यहाँ पे मैं बहुत ही strong connection देख रही हूं दो lovers के बीच जो काफी लंबे समय के बाद ही बन पाया है आपने काफी वेट किया है आप दोनों ही काफी patient रहे हैं और finally अब ऐसा point आ गया है जो आपको लगता है कि अब और कोई obstacle इतना बड़ा नहीं है आपके रस्ते में कि आपके relationship को किसी भी दरीके से harm कर सके two of challenges के साथ यह है अपने बारे में सोचने के बारे में two of challenges का मतनब है कि यह person अपने आपको देख रहा है और लगता है कि कुछ improvement के बारे में सोच रहे हैं खुद को देखके अकसर यह person सोचता है कि क्या वह आपके काबल है क्या वह आपके लाइक है and यह person आपके according खुद को transform करना चाहता है seven of boons के साथ इस person को आपको अभी और भी जानना है आप यह दर्वाजे देख रहे हैं यह बंद दर्वाजे हैं और इनके पीछे की mystery इस person को हमेशा सोचने में मजबूर कर देती है कि आखिर जब यह दर्वाजे कुलेंगे तो इसके पीछे होगा क्या तो यहां पे यह person सिर्फ और सिर्फ आपके बार में सोचता रहता है इस week में ऐसा ही कुछ होगा यह person आपके बार में सब कुछ जानना चाहेगा in fact बहुत close आएंगे और बहुत deep questions भी पूछ सकते आपसे sunlight के साथ आपको लगेगा कि finally आप दोनों उस phase में आ गए हैं जब आप दोनों ने एक दूसरे को खुल के समझना शुरू कर दिया एक दूसरे के सामने एक दूसरे के सामने express कर पा रहे हैं खुद को तो अब यह जो relationship है वो एक next level पे जा रहा है nine of challenges के साथ यह अकेलापन यह darkness यह सारी चीज़ यह person खतम करना चाहता है उन्हें अब यह सब कुछ नहीं चाहिए अब उन्हें अगर कुछ चाहिए तो वो है उनका lover और एक destiny उसके साथ एक future उसके साथ बस इतना ही चलिए देखते कि आपके लिए oracle message किया है energy healing your natural energy healing abilities are an important part of your life purpose so यह relationship सिर्फ एक relationship नहीं है यह एक purpose से भी जुड़ा हुआ है जो है healing इस purpose को आपको पूरा करना है in fact इसलिए person आपके life में आया है इस person को आपकी जरुवत है आपकी positivity की जरुवत है और यह चीज ही आप दोनों को close लेके आएगी यह healing और यह understanding and इसी चीज को आपको continue करना है खुद को heal करना और इस person को भी because यही इस relationship में चाहिए इस point पे तो यह है reading इस week की I hope आपको अच्छी लगी होगी thanks for watching till next video bye